अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है किस तरीके से हम जो है अटेम्प्ट करते हैं LAW GAT का पेपर। अब जैसे कि आपको पता है कि विद इन वन और टू डेज़ आपका एक्सपेक्टेड है कि LAW GAT आप देने वाले हैं और होपफुली आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट है, ठीक है। मैं ये प्रिज्यूम कर रहा हूँ कि आप जितने भी स्टूडेंट्स मुझे देख रहे हैं उन सब की प्रिपरेशन इस टाइम पे कंप्लीट है, ठीक है। अब देखें, सबसे पहले LAW GAT test के अंदर आपको कौन-कौन सी चीज़ें लेके जानी है। एक हार्ड बोर्ड उठा लें, एक जो है बॉल पेन उठा लें। सिंपली इतना कहूँगा, बॉल पेन। ये जो आप जो है कुछ स्टूडेंट्स पॉइंटर वगैरह यूज़ करते हैं, पॉइंटर यूज़ नहीं होते, क्योंकि जब आप एक एमसीक्यूज़ को सॉल्व करते हैं वहाँ पर अगर आप पॉइंटर से क्लिक करेंगे तो वो जो है आपका मार्क नहीं होगा। तो पॉइंटर नहीं लेके जाना, बॉल पेन लेके जाना है जो कि चलता हो, जो कि रनिंग बॉल पेन हो, ठीक है, जिस पे आपका हाथ हिला हुआ है। उसके साथ ही साथ आपकी जो एग्जामिनेशन स्लिप है वो एग्जामिनेशन स्लिप ले जाएं। कौन कौन सी चीज़ें लेके जानी है, एक आपको स्लिप लेके जानी है, साथ ही साथ उसके ओरिजिनल सी एन आई सी, ठीक है, आपका जो ओरिजिनल एन आई सी है वो एन आई सी ले जाएं, और आपने जो इसकी इसका चालान पिलाया है, चालान पे किया है आपने LAW GAT देने के लिए, वो चालान आप ले जाएं, ठीक है। इससे अदर जितने भी कुछ लोग जो है ओवर चीज़ें, कोई बॉक्स लेके जा रहे हैं, कुछ जो है पाउच वगैरह लेके जा रहे हैं, मार्कर, इनकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। एक बॉल पेन और ये जो है रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आप ले जाएं, बस, मोर देन इनफ है। इससे हटके अगर आप कोई भी चीज़ लेके जाएंगे तो वो फजूल है लेके जाना, ठीक है। अब LAW GAT को स्टार्ट कैसे, LAW GAT के एग्ज़ाम को स्टार्ट कैसे करना है, देखें मैं प्रीवियसली भी आपको डिस्कस कर चुका हूँ कि आपके पास कितने मिनट्स होते हैं। ये आप टेन ए एम पे आपका टेस्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। अब अक्सर स्टूडेंट क्या करते हैं कि टेन ए एम पे उनका टेस्ट स्टार्ट हो रहा है और वो पहुंचते हैं टेन फिफ्टीन पे, वो लेट है। Ten A M means ten A M sharp आपको सेंटर के अंदर मौजूद होना है, ठीक है। अब आपको टाइमिंग मिलती है टू आवर्स की। इन टू आवर्स के अंदर वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स हैं। इन वन ट्वेंटी मिनट्स के अंदर आपको कितने एम सी क्यू सॉल्व करने हैं, हंड्रेड। अब ये हंड्रेड एम सी क्यू सॉल्व किस तरीके से होंगे, जाहिर सी बात है, कॉमन सेंस की बात है कि शुरू के फाइव टू टेन मिनट्स आप वेस्ट कर देते हैं इधर उधर देखने में और जो है आगे पीछे देखने में कि यार स्लिप मेरा, मुझे कौन सी कॉपी मिली कौन सी नहीं मिली, ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई। अब दूसरी बात ये कि उसके बाद जो आपको टाइम मिला, एक एम सी क्यूज़ को सॉल्व करने का नियर अबाउट कोई वन मिनट मिल गया आपको।
अब जब एक एमसीक्यूज़ को सॉल्व करने के लिए वन मिनट आपको मिल रहा है एक एमसीक्यूज़ के लिए, तो आपने क्या करना है, जो एमसीक्यूज़ आपको आते हैं उसको छोड़ना नहीं है, उसको आपने टिक कर देना है। जो एमसीक्यूज़ आपको नहीं आते वो आप एंड के लिए छोड़ दें, ठीक है। और जो इलस्ट्रेशंस हैं, जो आप देख रहे हैं कि यार लॉन्ग स्टेटमेंट्स हैं, अब जो ये लॉन्ग स्टेटमेंट्स होती हैं इसको भी मैं क्लियर करता चलूँ कि जो लॉन्ग स्टेटमेंट्स हैं ये बनती कहाँ से हैं। अगर आप क्यूएसओ पढ़ रहे हैं तो क्यूएसओ में से कुछ आप आर्टिकल्स ऐसे देखेंगे जिसके अंदर क्या है, जिसके अंदर इलस्ट्रेशंस बहुत ही लॉन्ग है, तो उन इलस्ट्रेशंस को एटलीस्ट वन से टू टाइम गो थ्रू लाजमी करें। उन इलस्ट्रेशंस में से वो क्या करता है, लॉन्ग स्टेटमेंट ही देता है। इलस्ट्रेशंस को वो मूव करता है किसकी तरफ, लॉन्ग स्टेटमेंट्स की तरफ। अब वो किस तरीके से मूव करेगा, वो ये कर देगा कि इलस्ट्रेशन में से कोई भी इलस्ट्रेशन उठाई उसने, क्यूएसओ में से आपकी जो है पीपीसी में से कोई एक इलस्ट्रेशन उठाई और उस इलस्ट्रेशन में से एक वर्ड मिस कर दिया। जब एक वर्ड मिस किया तो आप ये समझेंगे कि यार ये तो बहुत ही कोई टफ टेस्ट था और ये स्टेटमेंट तो बहुत ही लॉन्ग है और ये तो मुझे समझ में ही नहीं आ रही। जब आपने बेरेक पढ़ा होगा, बेरेक को समझ के पढ़ा होगा, समझा होगा, दो से तीन बार उसको गो थ्रू किया होगा, इलस्ट्रेशंस लॉन्ग स्टेटमेंट्स आपके लिए मसला नहीं है। लेकिन अगर लॉन्ग स्टेटमेंट्स आ जाती हैं जो ईजी ईजी क्वेश्चंस हैं, उनको आप क्या करें, उनको आप टिक कर दें। अच्छा, आप टिक का भी क्या है ये भी मैं बता देता हूँ, उनको आपने सॉल्व कर देना है और जो रहते हैं वो फिर लास्ट मिनट्स में आपने उनको सॉल्व कर देना है। इसके अंदर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपने नहीं सोचना कि यार इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग है तो हो सकता है कि मेरे जो है कुछ एमसीक्यू जो मैंने राइटली क्लिक किए हैं वो भी रॉन्ग में ही काउंट हो जाएँ, तो वो रॉन्ग में काउंट नहीं होंगे, ठीक है। अब दूसरी बात ये कि आपके पास जो बबल शीट होती है, अब ये जो बबल शीट है ये डिफरेंट होती है स्टूडेंट्स के पास। किस तरीके से, मिसाल के तौर पे आपके एक लेफ्ट में स्टूडेंट बैठा है, आपके एक राइट में स्टूडेंट बैठा है, आपके एक फ्रंट में स्टूडेंट बैठा है और आपके एक बैक पे स्टूडेंट बैठा है और आप बैठे हैं इधर, ठीक है। अब आप देखते हैं कि यार मैं बैक वाले से कुछ पूछ लेता हूँ। देखें, आपको मिली है वाइट बबल शीट, उसको मिली है रेड कलर की शीट, और आपके जो फ्रंट में बैठा उसको मिली है ग्रीन कलर की शीट, उसको मिली है रेड कलर की शीट और उसको मिली है ब्लू कलर की शीट। तो नियर अबाउट कोई फोर टू फाइव शीट्स होती हैं, जिसके अंदर होता है क्या है कि अगर आपका शुरू में स्टार्ट हो रहा है क्यूएसओ से, ट्वेंटी मार्क्स आपके, ट्वेंटी क्वेश्चन आपके हैं क्यूएसओ के, तो जो आपके लेफ्ट में बैठा है उसके पास जो शीट होगी, उसके पास जो क्वेश्चन पेपर होगा, उस क्वेश्चन पेपर में सीक्वेंस चेंज हो जाएगा। उस क्वेश्चन पेपर में स्टार्ट ही सीपीसी से हो रहा है। आप उससे पूछते हैं यार ये फाइव का आंसर क्या है, तो वो कहता है फाइव का आंसर सी है। आप देखते हैं कि यार फाइव का आंसर तो सी गलत बता रहा है, ये जाहिर सी बात है गलत नहीं बता रहा, वो आपको सही बता रहा है, लेकिन आप उसको गलत कंसिडर इस वजह से करें क्योंकि उसका कौन, उसका जो है सीक्वेंस क्वेश्चंस का चेंज है। तो चीटिंग करने का तो कॉन्सेप्ट ही हटा लें, चीटिंग नहीं होगी किसी भी तरीके से, किसी भी एंगल से, ठीक है। दूसरी बात यह कि जाहिर सी बात है ये जो चारों बैठे हैं इन चारों को अपने LAW GAT की लगी है कि यार हम किसी तरीके से LAW GAT में जो है ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन कर लें, हम किसी तरीके से इस टेस्ट को पास कर लें, तो वो आपको क्यों बताएंगे? अगर बताएंगे भी तो वो आपको रॉन्ग ही बताएंगे, करेक्ट नहीं बता सकते, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुई। दूसरी बात, लास्ट टेस्ट में मैंने बताया था कि जो आपको ऑप्शंस मिलते हैं, फोर टू फाइव ऑप्शंस हैं, A B C D E, लेकिन उसमें से जो ऑप्शंस होते हैं वो चार ही होते हैं, ए बी सी डी। अब उसके अंदर कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे करके आ जाते हैं, तो ये गलत है, ये आपका M C Qs totally wrong हो गया। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे करके आ जाते हैं, ये भी आपका M C Qs count नहीं होगा। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, कुछ स्टूडेंट्स जो है ऐसे करके और हाफ फिल करते हैं, ये भी आपका काउंट नहीं होगा। अब काउंट कौन सा होगा, जो लास्ट स्टूडेंट्स इसको अच्छे तरीके से फिल करेंगे, पूरे सीक्वेंस के साथ इसको फिल करेंगे, ये आपका काउंट होगा, M C Qs consider होगा, अदरवाइज बाकी सारे के सारे काउंट और कंसिडर नहीं होंगे। अब कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि ए बी सी डी है, अब वो क्या करते हैं कि वो देखते हैं कि बी सही है, उन्होंने कर लिया, फिर देखा नहीं नहीं यार डी सही था, उन्होंने सी भी कर दिया, ये भी आपका एम सी क्यूज़ गलत हो गया। तो इन चीज़ों का आपने बहुत ही बारीकी से ख्याल रखना है, ठीक है। दूसरी बात ये कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर बैठे हैं, आप देखते हैं कि यार रश बहुत ज़्यादा है, और रश देख के भी आप ये समझते हैं कि यार पता नहीं मैं पास होऊंगा या नहीं होऊंगा। देखें, आपने जो स्टडी की है, आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंट लें, ठीक है, कि यार मैं जब एल एल बी कंप्लीट करके आ सकता हूँ तो मैं ये टेस्ट क्यों नहीं कंप्लीट कर सकता, मैं ये टेस्ट में 90 प्लस मार्क्स क्यों ऑब्टेन नहीं कर सकता। दूसरे जितने भी आपके स्टूडेंट्स हैं, क्या उन्होंने कभी 90 प्लस मार्क्स नहीं लिए? ठीक है। इसी तरीके से कुछ ऐसे आपके कोलीग्स आपके सीनियर्स पे होंगे जिन्होंने मोर देन 80 प्लस भी लिए होंगे, तो आप ये क्यों कंसिडर करते हैं कि यार मैं नहीं ले सकता? देखें, जो दूसरे कर सकते हैं वो आप भी कर सकते हैं, ठीक है। मेरी तो आपके साथ दुआएं कि आपके 95 प्लस मार्क्स आएँ, लेकिन आपने इन बेसिक चीज़ों को काउंट करना है, ठीक है। अब इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रेज होता है या फिर कोई भी आपको नोट्स वगैरह की हेल्प आउट की ज़रूरत पड़े तो फिर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, that's all.